अस्सलाम वालेकुम। लेक्चर 104 स्टार्ट करते हैं जी CAF 5 का। अच्छा जी, पास पेपर 8 है I S इसका फाइनल अकाउंट का, पेज 663 पे आ जाएं। पेज नंबर 663, पास पेपर 8, मैंने पेज नंबर मिटाना है। मैंने आपको इसमें से सिर्फ पॉइंट नंबर 4 और पॉइंट नंबर 5 करवाना है। जी बच्चों, सवाल है आपका होमवर्क आप कर लीजिएगा इसको, लेकिन इसमें जो चीज़ रही हुई है हमने अभी तक डिस्कस नहीं की क्लास के अंदर, वो ज़रा मैं आपको बता दूं। कहता है ऑन 18 जनवरी 14 a customer lodged a claim of 10 million for the goods delivered in November 13 being not according to agreed specifications. जनवरी 14 में ईयर एंड क्या है जी हमारा, जनवरी 14 में कस्टमर ने 10 मिलियन का एक क्लेम लॉज किया है, ठीक है जी, जो कि नवंबर में चीज़ें उसने हमने उसे डिलीवर की थी, उसके अंदर मसला है, ऐसा ही है। अच्छा, HL's legal counsel anticipates that HL would be liable to pay approximately 3 million to settle the claim. इसका मतलब ये जो 10 उन्होंने मांगा है इसमें से 3 की आप प्रोविजन क्रिएट करेंगे और 7 को डिस्क्लोज कर देंगे एज अ कंटिंजेंट लायबिलिटी, ठीक है जी।
तीन सात डिस्क्लोज
आगे कहता है, आ, चलो पहले इसकी बात कर लेते हैं। अब अब अगर मैं मिसाल के तौर पे नोट बनाता हूँ, नोट्स के अंदर नंबर 7, इस सवाल के अंदर पहली पहली लाइन लिखी जा सकती है कंपनी लिस्टेड ऑन, तो पहला नोट, हाँ वो मैं बाद में बताता हूँ, ठीक है।
नोट्स रिक्वायर्ड सर लेकिन नोट्स मांगे नहीं हुए सिर्फ
अच्छा जी, तो नोट नंबर 7 प्रोविजन का बनाता हूँ मैं, मैंने अभी रिक्वायरमेंट नहीं पढ़ाई इसीलिए, ठीक है। प्रोविजन का नोट बनाते हैं जी। कैसे नोट बनाया था जी कल प्रोविजन का? ओपनिंग, इसमें तो सिर्फ एक्सपेंस वाला ही होगा, एक्सपेंस कैश या यूज्ड, इसमें इंटरेस्ट नहीं, और क्लोजिंग जो है सवाल के अंदर मैं सिर्फ उस हिसाब से बना रहा हूँ, ठीक है जी। अब साल के शुरू में तो कोई प्रोविज़न नहीं थी और माना कि ये 18 जनवरी को उन्होंने केस किया है, लेकिन गुड्स तो हमारे साल में हो चुकी हुई थी डिलीवर, ठीक है, स्पेसिफिकेशन रॉन्ग थी, ठीक है। अब एक्सपेंस बुक करना है, एक्सपेंस डेबिट प्रोविज़न क्रेडिट, और कुछ भी कैश पेमेंट वगैरह नहीं है, और क्लोजिंग क्या आ गया जी, 3, ठीक है जी। उसके बाद प्रोविजन एंड कंटिजेंसीज की बजाय मैं अलग से बना रहा हूँ कंटिजेंसीज, कल इकट्ठा किया था ना हमने, मैं ज़रा अलग कर रहा हूँ इसको, ठीक है, पता नहीं क्यों कर रहा हूँ, फिलहाल तो कर रहा हूँ। आगे वो कंटिजेंसीज के अंदर हमें लिखना था, हम यूँ लिखेंगे कि लिखें वी सप्लाइड,
मतलब
हाँ ब्रीफ डिस्क्रिप्शन लिख रहे हैं, we did not supplied goods as per specification, यूँ लिख लेते हैं, we did not supplied goods as per specifications, so there is a possible obligation, so there is a possibility of payment of rupees 7 million. ठीक है जी। उसके बाद पॉइंट नंबर 5 है, एट इकतीस दिसंबर तेरह outstanding purchase orders and agreements for capital expenditure amounted to 65 million. ये क्या है, कोई बता दे तो क्या करूं, इसको क्या कहा था,
मतलब कि ऑर्डर दे दिया हुआ लेकिन एडवांस के तौर पे
क्या डिस्क्लोजर, क्या एडवांस के तौर नहीं, डिस्क्लोजर क्या दें इसका, मैंने इस सवाल में क्या करना है, कोई तो बता दे।
एडवांस के तौर पर ऑर्डर दे दिया, एडवांस और फिक्स और जब बैलेंस शीट बनानी तो उसके अंदर आएगा
कमिटमेंट्स, मैं एक लफ्ज़ जानना चाह रहा था, कमिटमेंट्स में ये आता था, कमिटमेंट्स के अंदर दो चीज़ें थी, आउटस्टैंडिंग गारंटीज और आउटस्टैंडिंग परचेज ऑर्डर्स। कमिटमेंट नहीं है ये, कमिटमेंट नहीं है ये, और बोलो तो नंबर 9 कमिटमेंट्स, कंटिंजेंसीज और कमिटमेंट्स होती थी ना, तो कमिटमेंट्स के अंदर हमने ये बात ऐसे ही लिख देनी थी, आउटस्टैंडिंग परचेज ऑर्डर, आउटस्टैंडिंग बाहर खड़ा हुआ है, purchase orders, purchase orders and आगे क्या लिखा हुआ है, agreements for capital expenditure and agreements for capital expenditure. तो ये है जनाब रुपीस 65 मिलियन। ठीक है जी। अब ज़रा रिक्वायरमेंट पढ़ लेते हैं। कहता है prepare statement of financial position at इकतीस दिसंबर along with a note on contingencies and commitments in accordance with requirement of Companies Act and IFRS. तो नोट किसका मांगा है जी, सिर्फ contingencies and commitments का। इसका मतलब ये भी नहीं बनाना था, और सिर्फ हमसे रिक्वायर क्या किया गया था, वो ऊपर वाला भी नोट वन में डालने की ज़रूरत नहीं क्योंकि वो उसने नहीं मांगा हुआ, तो सिर्फ ये नोट बनाना था कंटिजेंसीज एंड कमिटमेंट्स का। बाकी सवाल इंशाल्लाह हो जाएगा। ये एक नई चीज़ थी जिसको हमने इसमें इन बिल्ट करना था। ठीक है बेटा, तस्वीर लेनी है ले लें, पेज नंबर ज़रा नहीं है अब, पेज नंबर क्या था इसका,
सिक्सटी थ्री
पेज सिक्स सिक्स थ्री। ठीक है जी, फाइनल अकाउंट्स का ठीक हो गया। अब वो भी देख लें इंटीग्रेटेड टॉपिक्स में इसको क्या मसला है, क्या डेथ है, इसको क्विकली देखते हैं ज़रा। C M L is concerned with the, अच्छा, final financial statements for the purpose this question assume that today is इकतीस अगस्त, ठीक है ना जी। अच्छा, comment on C M L's management view about impact of above matters in financial statement for the year इकतीस जुलाई दो हज़ार बाईस। ठीक है जी, इकतीस जुलाई पे ईयर एंड हुआ है और इस वक्त हम खड़े हैं इकतीस अगस्त पे। ठीक है, C M L is concerned with the impact of rupee devaluation as its significant cost of production is incurred in U S dollars. तो कहता है कि जी ज़्यादातर हमारी चीज़ें जो हैं वो बाहर से आती हैं, ठीक है, और इम्पैक्ट ऑफ रुपी डीवैल्यूएशन का मतलब क्या होता है, रुपी डीवैल्यूएशन, रुपए की वैल्यू डेप्रीशिएट हुई है, डी वैल्यू हुआ है, ठीक है। बिटवीन पंद्रह, वो कहता है बिटवीन पंद्रह जून एंड इकतीस जुलाई, ये तो हमारे साल के अंदर की नहीं, हमारा ईयर एंड क्या है, हाँ इकतीस जुलाई, पता नहीं पंद्रह जून से इकतीस जुलाई की बात कर रहा है। रुपी डी वैल्यूड फ्रॉम दो सौ टू चार सौ, रुपी डी वैल्यूड फ्रॉम दो सौ टू चार सौ,
दो सौ चालीस।
दो सौ चालीस, ठीक है। At year end C M L has following currency balances appearing in its books, ठीक है जी। अच्छा पॉज करें ज़रा जी। अब C M L has following, C M L has following foreign currency balances appearing in its books. हमारी सी एम एल की किताबों में ये बैलेंसेज हैं, अपीयर हो रहे हैं, ठीक है। अब वो कह रहा है रुपी पंद्रह से इकतीस तक दो सौ से दो सौ चालीस पे आ गया। चलो इसका मतलब शायद इकतीस पर ये दो सौ चालीस का होगा। चलें देखते हैं आगे क्या कहता है। Trade payables to foreign suppliers amounted to six thirty eight million rupees representing US dollar three point one million which would be settled within next two months. अच्छा, अब ये हमने पेबल्स हैं हमारे, हमने इसकी एंट्री जब ख़रीदा होगा तो इसको क्या एंट्री की होगी इसकी, परचेज डेबिट क्रेडिटर क्रेडिट, ऐसा ही है ना, पता नहीं, पता नहीं किस पर, देखते हैं, ठीक है। उसके बाद ज़रा एक चेक तो मारें, छः सौ अठतीस रुपीज़, छः सौ अठतीस मिलियन बोल रहा है ना वो, बोलो तो रुपीज़ छः सौ अठतीस million divided by three point one million dollars करें तो आंसर क्या आता है, रुपीज़ दो सौ पाँच इशारिया छः ना ना करें, आठ, आगे बस।
छः आठ
अच्छा चलो क्या ज़ीरो सिक्स वन कर लें, चलें दो तक तो करें ना, क्योंकि अभी ये डॉलर्स की कहानी रुपीज़ और मिलियंस में, ठीक है। अच्छा जी, अब 205 पर हमारे ये क्रेडिटर्स पड़े हैं, इसका मतलब 240 पे तो नहीं है ना, तो ये पता तो लग गया कि ये रेंट की ट्रांसलेशन इसमें नहीं हुई हुई, ठीक है ना भाई। बच्चे पूरे हो गए तो पार्ट वन पे रोक दूंगा, पार्ट टू फिर सुबह इसी तरह से आके ना छोटी छोटी चीज़ें हम सुबह करेंगे और फिर एंड पे टाइम बचा के आगे पंद्रह I F R S बना से फिर कुछ कर लेंगे, टाइम बचा तो, ठीक है। अच्छा, तो दो सौ पाँच रुपये पर क्रेडिटर्स पड़े हैं, इसका मतलब ये मुझे नहीं पता उस वक्त थ्री, ये dollar three point one million कितने के थे, ठीक है, मुझे नहीं पता कितने के थे, ये तो दो सौ पाँच पे आ रहे हैं, मुझे नहीं पता था, ठीक है ना, ये तो अब निकाला है मैंने, तो ये छः सौ अठतीस निकला होगा जिस पर उन्होंने परचेज बुक की होगी छः सौ अठतीस, परचेज डेबिट क्रेडिटर क्रेडिट। ये बात कैसे मैंने पता लगाई कि ये छः सौ अठतीस अभी तक परचेज की डेट पे पड़ा है? कहीं पे ये लिखा हुआ है बेटा कि दो सौ, ये पंद्रह जुलाई पर हमने ख़रीदा था इनको, बोलो पंद्रह जुलाई पर कहीं पे लिखा हुआ ख़रीदा था? पंद्रह जुलाई पर आप कहते हैं कि ये दो सौ था तो अभी दो सौ के ऊपर पड़ा है, नहीं पता नहीं किस दिन ख़रीदा था, हो सकता है पंद्रह जुलाई और इकतीस जुलाई के दरमियान में किसी वक्त ख़रीदा हो। ये मुझे कैसे पता लगा कि ये ईयर एंड के बैलेंस पे नहीं है? जब मैंने इस रुपीज़ को डिवाइड किया इन डॉलर्स के साथ तो दो सौ चालीस नहीं आया। इसका मतलब ये है कि ये परचेज डेट पर जो पता नहीं कितने डॉलर्स पे था, जो मैंने अभी निकाला है, वैसे तो दो सौ पाँच या ये आठ एक रेट होगा ना, उस वक्त की रिकॉर्डिंग के ऊपर ये पड़ा होगा। अगर ये री, ईयर एंड पर री ट्रांसलेट हो गया होता तो फिर ये दो सौ चालीस के ऊपर पड़ा होता, ठीक है। अब क्रेडिटर क्या है? क्रेडिटर क्या है? मॉनिटरी आइटम। क्या है? Monetary item. I S twenty one की बात भूल रहे हैं, कोई बात नहीं, याद आ जाती है चीज़ें जब आप रिवीजन कर रहे होते हैं ना, ठीक है, तो सारी चीज़ें याद आ जाया करती हैं। तो ये मॉनिटरी आइटम है, इसको ईयर एंड पे हमें क्या करना पड़ता है? रीट्रांसलेट करना होता है। अब ये कहानी इधर थी, ठीक है। अब वो पता है क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं C M L's management of the view that above balance do not relate, do not need retranslation. हद हो गई। एज लॉस ऑफ वन, अच्छा ये तो अगली बात, कहता है एक में लॉस है, अगले में अगर प्रॉफिट है तो दोनों का नेट हो जाएगा। <laughs> अजीब बात कर रहे हैं यार, ठीक है। और साथ ही कह रहा है further rupee has started appreciating <clears throat> since पंद्रह अगस्त एंड is trading at दो सौ आठ, और, और डॉलर के भी हालात कुछ बेहतर हो गए हैं, वो भी अब थोड़ा कम हो गया, तो कोई ज़रूरत नहीं है यार, क्या करना है रीट्रांसलेट करके।
ईयर एंड पे
हाँ हो गई, मॉनिटरी आइटम है तो ईयर एंड के ऊपर उसको रीट्रांसलेट करना ज़रूरी है, ठीक है। तो रीट्रांसलेशन हम करेंगे, हम करेंगे जी वो वर्सेस वाली कैलकुलेशन, ठीक है। Three point one million dollar से इंटू ईयर एंड के ऊपर रेट कितना बता रहा है वो दो सौ चालीस, आंसर क्या आता है सात सौ चार,
दो सौ चालीस सात सौ चार सात सौ चौतालीस फोर फोर सेवन फोर
सात सौ चवालीस, सेवन डबल फोर वर्सेस पड़ा किस पे अभी तक? छः सौ अठतीस पर, ठीक है जी। तो अब छः सौ अठतीस से छः सौ सात सौ चवालीस पे लेके आना है।
One zero six.
वन ज़ीरो सिक्स से क्रेडिटर बढ़ रहे हैं, क्रेडिटर क्रेडिट वन ज़ीरो सिक्स से, और प्रॉफिट एंड लॉस में एक्सचेंज लॉस डेबिट हो।
Profit
यहाँ तक को मसला। उसके बाद अगली बात वो कहता है point two, advance to other foreign suppliers amounted to छः सौ चौवन million representing US dollar three million. अच्छा ये क्या है? Advance to foreign suppliers against which raw material would be deliver within within next three months. अब इसका क्या करें ये?
ये तो नॉर्मल
हाँ जी, हम यूँ कहा करते थे कि मॉनेटरी आइटम्स जो हैं, जैसे मिसाल के तौर पे डेटर्स हैं, क्रेडिटर्स हैं, और नॉन मॉनेटरी जो हैं, जैसे मिसाल के तौर पे इन्वेंट्री है, पीपीई है, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है, इनको हम मॉनेटरी को हम रिट्रांसलेट करते हैं ईयर एंड पर, और नॉन मॉनेटरी को हम नॉन मॉनेटरी को हम नहीं किया करते। ऐसा ही है। लेकिन एडवांस एक स्पेशल केस आया था जिसके बारे में हमने कहा था कि एडवांस एडवांस अगर आपने किसी को दे दिया है डॉलर्स में तो अब आप एक्सपोज्ड नहीं हैं करेंसी रिस्क के लिए, तो आप एडवांस को भी उस हाल पे ही छोड़ते हैं, और जब एक्चुअल ट्रांजैक्शन होती थी तो उस एडवांस को एज इट इज़ उतार लिया करते थे। याद आ रहा है? इसका मतलब <clears throat> इस एडवांस ने तो रीट्रांसलेट होना ही नहीं <clears throat> यानी इसकी एंट्री क्या की होगी हमने, इस तरफ कर लेता हूँ एंट्री, एडवांस डेबिट और कैश क्रेडिट छः सौ चौवन रुपये से। जिस दिन ये किया होगा उस दिन कर लिया बस। अब हम इस एडवांस की मद में कितना एक्सपोज्ड है करेंसी रिस्क के लिए, तो इसलिए no journal entry required at year end या no retranslation required at year end. ठीक है जी, नो रीट्रांसलेशन। ठीक हो गया जी, सही है। तो कमेंट करोगे इसी के ऊपर
सर डिस्क्लोज करना है
जी। डिस्क्लोज भी मेरे ख्याल में बहुत मटेरियल डिफरेंस है, तो किसको, इसको एडवांस को तो नहीं डिस्क्लोज करना, बहुत मटेरियल डिफरेंस हो तो डिस्क्लोज कर दें, उसमें मसला नहीं है। ठीक है, कमेंट में वो जाकर पढ़ लेते हैं बस। दूसरे पार्ट को वैसे भी मैंने अभी नहीं करवाना। अगेंस्ट विच कस्टमर है paid full in advance till, ठीक है, इसको कर लेंगे, ये पेंडिंग है अभी, ठीक है, ये अभी पेंडिंग है, कल कर लेते हैं इसको। ओके, हाँ जी, ओके। तो वन को ज़रा जल्दी से एक दफ़ा देख लेते हैं, कौन सा सवाल है, नंबर CMA's management view is incorrect as per I standard. Foreign currency trade payables are monetary items which need to be translated. Closing rate 240 और इस तरह से उन्होंने अंग्रेजी में लिख कर बता दी 106 मिलियन का एक्सचेंज लॉस आएगा, ठीक है। To be taken to however advance to other foreign supplier being non monetary item, ये क्या होता है जी? नॉन मॉनेटरी आइटम, यानी एडवांस क्या है? नॉन मॉनेटरी। हमने कहा था कि जी इसको आपने रिट्रांसलेट नहीं करना, ठीक है। Should not be translate at closing date. The decline in exchange rate in 31 August should be a non adjusting event, so no condition exist as no condition existed on 31 जुलाई। नहीं उसने लिखा, कंजूसी की है। अगर बहुत वैसे कोई इतना ज़्यादा है नहीं, वो एक जगह पे आपको जब मैंने पढ़ाया था तो मैंने कहा था कि वो उसने लफ्ज़ इस्तेमाल किया हुआ था, मुझे वो याद नहीं आ रहा, क्वेश्चन वन था आई थिंक, सिग्निफिकेंट या बहुत ड्रास्टिक इस किस्म का कोई लफ्ज़ था कि चेंज आया है, तो इसलिए आप डिस्क्लोज़ कर लें उस, उस लफ्ज़ को देखते हुए, सिर्फ डिस्क्लोजर दे सकते हैं आप, ठीक है। लेकिन यहाँ पर तो वही कह रहा है कि रुपी डी वैल्यूड फ्रॉम 200 टू 240 मेरे ख्याल में, और फिर वो चेंज भी हो रहा है, मेरे ख्याल में कोई इतना मटीरियल नहीं है, करेंसी फ्लक्चुएशन तो चलती रहती हैं, लेकिन अगर आप मुनासिब समझें तो आपने तो इफ़, इफ़ के साथ ही करना है, तो आप लिख दें कि जी we, we may disclose this if it is material to the entity, ठीक है। मेरे ख्याल से अब फाइनल अकाउंट्स को देखते हैं बाद में। तो पास पेपर ये 4 जो कौन मोटर्स है इसका 1 हमने कर लिया है, 2 इंशाल्लाह हम फिर किसी वक्त कर लेंगे, ठीक है जी। पिक्चर ले लें। पास पेपर 8 का 4 और 5 भी कर लिया है, बस दुआ करो एंड पे टाइम बच जाए तो मैं आपको एक बड़ा ज़बरदस्त सवाल डिस्कस करूँगा, शुरू कर दूँगा, वो है सेफ गार्ड, ये वाला बेहतरीन सवाल, बड़ा ज़बरदस्त सवाल है, ठीक है जी। ये भी, ये इसे एक दो सफ़े पीछे है, ठीक है ना। ये इंटीग्रेटेड टॉपिक्स वगैरह ना, मिक्स टॉपिक वाला होता है, तो ये फिर साथ साथ तो नहीं हो सक रहे होते, ठीक है। तो ये इंशाल्लाह हम करते हैं। अभी हम आते हैं ज़रा आई एफ आर एस 15 पे, उसके बाद एंड पे टाइम बचा कर इंशाल्लाह आएंगे तो, ठीक है जी। आई एफ आर एस 15 में ज़रा क्विकली हम रीडिंग कर लें, जहाँ पे हम फिर रहे थे वहाँ पे ज़रा जी ज़रा बत-, बताएं ज़रा जल्दी से, 5 स्टेप अप्रोच क्या थी? Revision, identify contract with customer, identify separate performance obligations, determine transaction price, allocate transaction price और, और रिकॉर्ड रेवेन्यू मिक्स नहीं करना इनको कमर्शियल सब्सटेंस। अभी मैं कॉन्ट्रैक्ट की 5 शराइत बता रहा हूँ, ठीक है। Identify contract with customer, identify separate performance obligation, burger fries bottle, determine transaction price 460, allocate transaction price on the basis of stand alone prices, अलग अलग क्या थी, और record revenue as and when Performance obligations are satisfied, ठीक है। अब I F R S पंद्रह कॉन्ट्रैक्ट को कॉन्ट्रैक्ट कब मानता है? तो उसके लिए हमने कहा था जी वो कहता है कॉन्ट्रैक्ट में पांच शराइत होंगी तो हम इसको कॉन्ट्रैक्ट मानेंगे, ठीक है। किताबें अलग क्या बिजली गई हुई है, अंधेरा है, नहीं नज़र आ रहा, मेरी तरफ देखें, ठीक है, दिमाग के ऊपर ये पॉइंट्स मैंने कहा था ऐसे बस याद रखने, ठीक है जी। सबसे पहले both parties have approved the contract, मेरे मुंह से ऑथराइज निकला था, बच्चों के दिमाग वही पक्का हो गया पहली दफ़ा, है ना। Both parties have approved the contract, seller has identified both parties rights, seller has identified payment terms, uh, contract has commercial substance and it is probable that seller will receive the consideration. लेकिन इसमें ध्यान क्या रखना है, जो कस्टमर उसकी इंटेंशन या एबिलिटी टू पे जितनी हो उतनी ही आपने रिकॉर्डिंग करनी कंसीडरेशन की, ठीक है। फिर हाँ अगली बात, और हमने कहा था अगर ये पांच शराइत में से कोई एक भी शर्त सही नहीं, पूरी नहीं है, गड़बड़ है, तो फिर कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। I F R S पंद्रह कहता है रेवेन्यू रिकॉर्ड नहीं करने दूंगा, ठीक है। लेकिन एक्सेप्शन क्या आई, स्टैंडर्ड ने कहा अगर कॉन्ट्रैक्ट में कोई गड़बड़ है और कॉन्ट्रैक्ट पूरा ही एग्जीक्यूट हो गया, मेरे अल्फाज से गौर करिएगा, ठीक है, अगर कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ है और कॉन्ट्रैक्ट पूरा ही एग्जीक्यूट हो गया तो फिर एग्जीक्यूट का मतलब क्या है, सेलर ने जो ऑब्लिगेशन थी वो सेटिस्फाई कर दी, कस्टमर ने जो कंसीडरेशन थी वो सब्सटेंशियली पे कर दी 90% या उससे भी ज़्यादा, ठीक है, और ये जो पैसे आए हैं ये नॉन रिफंडेबल हैं, तो जिस दिन ये नॉन रिफंडेबल पैसे रिसीव करो उस दिन रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो। हालांकि रूटीन क्या थी, परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई करते ही रेवेन्यू रिकॉर्ड करना है, लेकिन ये एक्सेप्शन है, कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ थी तो ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई करते हुए रेवेन्यू रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता था। लेकिन जब कॉन्ट्रैक्ट ही पूरा एग्जीक्यूट हो गया, काम जो सेलर ने करना था वो कर दिया, ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई कर दी, कोई अब काम नहीं बचा, और कस्टमर ने भी पैसे दे दिए और ये पैसे नॉन रिफंडेबल भी हैं, तो जिस दिन ये पैसे आए उस दिन रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो। ये बात, ये एक्सेप्शन देता है स्टैंडर्ड, एग्जीक्यूशन अगर हो जाए पूरी की पूरी इसकी कॉन्ट्रैक्ट की, ठीक है। एक और, एक और एक्सेप्शन भी है, वो भी ये कि कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ थी लेकिन कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट नहीं हुआ, कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो गया। क्या हो गया जी? होली अनपरफॉर्म्ड कॉन्ट्रैक्ट था, यानी कि कस्टमर ने, बायर ने जो है वो कोई, सेलर ने कोई ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई नहीं की और कस्टमर ने, असल में ना होता नॉर्मली क्या है, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कभी-कभी एडवांस भी होता है, ठीक है ना। जैसे मिसाल के तौर पे आप गए और आपने जाकर जो है वो, अ, दुकानदार को कहा कि मुझे जो है वो आपने, अ, एक घी का डब्बा जो है वो मेरे लिए बुक कर दें, ठीक है, एक घी का डब्बा नहीं, दस घी के डब्बे आपने जो है वो मुझे बेहतरीन वाले मंगवा के देने उसने कहा ठीक है। टोटल जो है मिसाल के तौर पे इसकी कीमत दस हज़ार थी, उसने कहा जी आप एक हज़ार रुपये एडवांस पकड़ा दें, लेकिन ये एडवांस नॉन रिफंडेबल है। ये एडवांस क्या है? नॉन रिफंडेबल है। आप ये ऑर्डर करके आ गए और दो चार घंटे बाद आपने उसको फ़ोन किया, उसे कहा कि यार मेरा इरादा बदल गया है, मैंने अब आपसे, मैंने मुझे दोस्त से ना वो सस्ते और अच्छे मिल गए हैं तो मैं ये नहीं ले रहा, तो मैं इस कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर रहा हूँ, टर्मिनेट। अब दुकानदार को क्या कह रहा है स्टैंडर्ड
कि तुम हज़ार रुपये
कि जो हज़ार रुपया तुम्हें आया हुआ है, क्योंकि अब उसके बदले में तुम्हें कोई परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई करनी नहीं है, ठीक है, तो फिर क्या कर लो, रेवेन्यू को रिकॉर्ड कर लो किस दिन, जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो। बल्कि मैं यूँ कहता हूँ, सुबह नौ बजे आप गए, ये ऑर्डर किया आपने, कॉन्ट्रैक्ट कराए, और बारह बजे आपने फ़ोन कर दिया कि जी मैं ये कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करता हूँ, और शाम पाँच बजे फिर आप नए वाला जो है वो ख़रीद के लाए सामान। मेरे ख्याल में इसने कहा अच्छा नहीं ये इधर से, तो आपने सुबह जो ऑर्डर किया था नौ बजे, बारह बजे जब आपने उसको कैंसिल कर दिया ना, तो उस वक्त दुकानदार रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लेगा, वो आपके फिर घी के डब्बे आने का इंतज़ार नहीं करेगा। बात समझ आ रही है थोड़ी थोड़ी, ठीक है। तो ये दो एक्सेप्शंस थी। सबसे पहले आते हैं जी हम इसको पढ़ते हैं जो हमने कल पढ़ा था। What are the criteria for identification of a contract? Parties, the parties have approved the contract. Entity can, यानी seller can identify each party's rights, seller can identify payment terms, और कॉन्ट्रैक्ट हैज कमर्शियल सब्सटेंस, और it is probable that entity will collect the consideration. उम्मीद हो आने की पैसे, और कितने आने की उम्मीद हो ये भी साथ हो। Consideration only to the customer's ability and intention to pay that amount of consideration when it is due. ठीक है। अब if a contract does not meet any of the above condition, will the revenue be recorded? तो उसका जवाब है, if a contract does not meet these criteria, revenue is recorded only when either of the following events are occurred. The entity has no remaining obligation. जो काम था वो कर दिया, to transfer goods or service to the customer, and all, कल ये मिटा दिया था जरा, आज पढ़ लें, and all और सब्सटेंशियली ऑल, यानी नब्बे परसेंट से ऊपर आ गया तो समझो स्टैंड कहता समझो आ ही गया ना सारा, ठीक है। All or substantially all of the consideration promised by customer has been received by the seller and it is non refundable. ठीक है जी, ये तीन शराइत इसने क्या कहा जी। पहली, पहली सिचुएशन क्या है, कॉन्ट्रैक्ट ही पूरा एग्जीक्यूट हो गया, इसको क्या कहते हैं जी, कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट हो जाना, ये एग्जीक्यूशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट थी, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट बात क्या है, गड़बड़ वाले कॉन्ट्रैक्ट की बात चल रही है, नॉर्मल की बात नहीं चल रही। ऊपर वाली पांच शराइत में से कोई एक शर्त मिसिंग थी, और पूरा कॉन्ट्रैक्ट ही एग्जीक्यूट हो गया, हो जाता है ना कभी कभार गड़बड़, ठीक है। अब ये तीनों चीज़ें अगर पूरी हो गई हैं, सेलर ने अपनी ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई कर दी, कस्टमर ने सब्सटेंशियली पैसे सारे दे दिए और जो पैसे दिए हैं वो नॉन रिफंडेबल हैं, तो ऐसी सूरत के अंदर जिस दिन ये पैसे नॉन रिफंडेबल रिसीव हुए हैं, चाहे उस दिन वो कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ भी थी, हम जो है वो रेवेन्यू को रिकॉर्ड कर लेंगे। और ठीक है। अच्छा, अगर मिसाल के तौर पे इनमें से कोई एक शर्त नहीं होती, जैसे मिसाल के तौर पे जो पैसे आए हैं वो नॉन रिफंडेबल नहीं है, वो रिफंडेबल है, तो रेवेन्यू रिकॉर्ड कभी भी नहीं होगा। फिर जो कैश आ भी गया है ना, इसको स्टैंडर्ड कहता है फिर आप कॉन्ट्रैक्ट लाइबिलिटी में रखोगे, एडवांस फ्रॉम कस्टमर में रखोगे। अब करना क्या पड़ेगा, सारी ज़िंदगी लाइबिलिटी पड़ी रहेगी? नहीं, आप जाओगे, जाके अपने कस्टमर से कहोगे यार देखो सारा कुछ तो हो गया, मैंने काम भी कर दिया है और तुमने सारे पैसे भी दे दिए हैं, ठीक है, लेकिन ये कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एक गड़बड़ की वजह से मुझे I F R S पंद्रह रेवेन्यू नहीं रिकॉर्ड करने दे रहा, तो मेहरबानी करो ज़रा ये रीड्राफ्ट कर लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट, इसको सही कर लेते हैं। इसके अंदर ना वो मैंने अपने राइट्स तो लिखे थे लेकिन आपके राइट्स नहीं लिखे हुए, तो ये कॉन्ट्रैक्ट में थोड़ी सी गड़बड़ आ गई, पाँच में से कोई एक शर्त पूरी नहीं है, तो वो सही कर लेंगे, उसके बाद रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लेंगे। बात समझ आई? ये बात समझ आई? पाँच शराइत में से कोई एक शराइत मिसिंग तो इसको कहेंगे खराब कॉन्ट्रैक्ट। खराब कॉन्ट्रैक्ट हो तब भी रेवेन्यू रिकॉर्ड हो सकता है, लेकिन कब? नॉर्मल रूटीन वाला परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होते वक्त नहीं, बल्कि जब परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन भी सेटिस्फाई कर दे सेलर, कस्टमर से पैसे भी सारे आ जाएं या तकरीबन सारे आ जाएं, और वो पैसे नॉन रिफंडेबल हों, तो जिस दिन ये पैसे आए हैं नॉन रिफंडेबल वाले, उस दिन रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो। मैंने वो सिचुएशन भी बता दी कि अगर कोई इनमें से एक चीज़ ना हो, जैसे ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई नहीं, फिर तो वैसे ही रेवेन्यू रिकॉर्ड नहीं कर सकता। कस्टमर ने पैसे नहीं दिए तब भी कुछ रिकॉर्ड नहीं कर रहा, ठीक है। और अगर ये दोनों भी हो जाएं और नॉन रिफंडेबल लिखा हुआ नहीं था, रिफंडेबल लिखा हुआ था, तो ऐसी सूरत के अंदर भी आपको कॉन्ट्रैक्ट रीड्राफ्ट करने तक रोक के रखना पड़ेगा, रेवेन्यू रिकॉर्ड करना। ये तीनों शराइत पूरी कर दी, ठीक है। और अगली सिचुएशन क्या कहता है स्टैंडर्ड, अगर आपने एक कॉन्ट्रैक्ट किया और उसमें कुछ एडवांस लिया है और वो कॉन्ट्रैक्ट अभी होली अनपरफॉर्म्ड था। होली अनपरफॉर्म का मतलब क्या होता है कि अभी सेलर ने गुड्स जैसे के तौर पर डिलीवर नहीं की, यानी कि सेलर ने ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई नहीं की और कस्टमर ने पैसे नहीं दिए हुए, ठीक है। होली अनपरफॉर्म्ड कॉन्ट्रैक्ट है और वो कॉन्ट्रैक्ट अगर टर्मिनेट कर देते हैं तो फिर जो एडवांस लिया हुआ था, अगर उसके बारे में ये लिखा हुआ था कि ये नॉन रिफंडेबल है, तो उस दिन अब उसका क्या करना है, वो एडवांस तो अब आया हुआ है, कस्टमर को तो वापस जाना नहीं है और कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो गया है, कोई ऑब्लिगेशन आपकी है नहीं, तो बस अब करो रेवेन्यू रिकॉर्ड। तो दूसरा केस क्या है, if a contract, ऊपर से मिला के पढ़ो, if a contract has does not meet the, these criteria, revenue is recorded by the entity only, revenue is recorded only when, when the contract has been terminated and the consideration received from customer is non-refundable. यानी पहले केस में वो कहता है पूरा ही एग्जीक्यूट हो जाए, तो जिस दिन एग्जीक्यूट हो जाए नॉन रिफंडेबल पैसे आ जाए उस दिन रिकॉर्ड कर लो। हालांकि कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ है, if contract does not meet criteria revenue is recorded. और दूसरा केस, अगर कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ है और कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो गया है और जो पैसे जो आपको आए थे वो क्या हैं, नॉन रिफंडेबल हैं, तो फिर उस दिन रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो, चाहे कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ भी है, ठीक है। और अगर कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़, अ, है और वो नॉन रिफंडेबल नहीं है एडवांस, तो फिर लाइबिलिटी रखोगे जब तक कि जाके उस कॉन्ट्रैक्ट को रीड्राफ्ट ना करवा लो, वरना आई एफ आर एस 15 ने पकड़ लेना है आपको कि रेवेन्यू क्यों रिकॉर्ड किया हुआ है, ठीक है। इसकी दो एग्जाम्पल्स हैं, आगे देखें। ये देखो, ये बड़ी अहम लाइन थी, ये मैंने जबानी समझा दी। An entity shall record the consideration received from customer as a liability until one of the above events occur or until the criteria are subsequently met. वो मैंने जब की बात की आपको कि मिसाल के तौर पे अगर वो नॉन रिफंडेबल नहीं है, एग्जीक्यूशन वाला केस सब कुछ हो गया, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट में ये नहीं लिखा हुआ कि जो पैसे आएंगे वो नॉन रिफंडेबल होंगे, तो फिर आपको रखना पड़ेगा उसको लाइबिलिटी में। कब तक? जब तक कि वो नॉन रिफंडेबल लिखवा लो या जब तक कि वो क्राइटेरिया मीट करवा लो, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट सही करवा लो, ठीक है, यही होगा ना। Okay, in, in either case liability shall be measured at amount of consideration received from the customer, ठीक है। Question number 1, entity Honda made a contract with Sir Asif in which rights of parties were not clear. Honda delivered the car on 5 March. Cash was received by Honda on, sir ने पैसे भी 18 को दे दिए और ये पैसे हैं भी क्या, नॉन रिफंडेबल। तो अब होंडा वालों के ये, ये सर आसिफ पे नहीं लगना स्टैंडर्ड, ये किस पे लगना है, होंडा पे। तो होंडा वालों को रेवेन्यू कब रिकॉर्ड करना चाहिए? आम हालात में 5 पे। गुड्स डिलीवर कर दी ना, पैसे नहीं भी आए होते थे तो हमने ये एंट्री सीखी हुई है, डेटर डेबिट सेल क्रेडिट, यही तो होती थी। आम हालात में परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होने पर रेवेन्यू रिकॉर्ड होना चाहिए था, लेकिन ये खास हालात हैं। क्यों? Rights of parties were not clear, ये 5 शराइत में से एक शर्त है जो क्लियर नहीं थी, तो कॉन्ट्रैक्ट तो खराब है। अब कॉन्ट्रैक्ट तो खराब था, लेकिन 5 को गाड़ी भी डिलीवर हो गई, एग्जीक्यूट हो गया ना, ठीक है। और 18 को होंडा ने पैसे भी सर आसिफ से रिसीव कर लिए और वो पैसे नॉन रिफंडेबल भी हैं, तो 18 मार्च को होंडा ये एंट्री पास करेगा, कैश डेबिट सेल क्रेडिट। किस दिन जी? इसमें एडवांस तो था ही नहीं ना, ठीक है। और बोलो यहां तक कोई मसला? If contract does not meet any not meet criteria, revenue is record only when entity has delivered the goods and all money, वही वाली कहानी, क्योंकि ये क्या है यहाँ पे बेसिकली ना वो डिस्कस वाला सवाल मांगेगा ना जब, तो इस तरह से लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। If contract does not meet criteria, revenue is recorded only when entity has delivered the goods and all of the consideration, substantially all of the consideration promised by customer has been received and amount is non-refundable. ये तीन शराइत आपको बताई थी ना, ये लिखनी पड़ेंगी। So revenue will be recorded on 18 March in this case.
तो ये बातें अब याद रखनी है। कल मैंने कहा था तीन चीज़ें अब इस तरह से पॉइंट्स में याद रखो, लिखने की प्रैक्टिस तो इंशाल्लाह सवालों के अंदर फिर करेंगे जब सवाल आएंगे तो, ठीक है ना। लेकिन पॉइंट्स की फॉर्म में याद तो हो। पांच स्टेप अप्रोच I F R S पंद्रह की, फिर कॉन्ट्रैक्ट के आगे पांच शराइत थी, कॉन्ट्रैक्ट के आगे पांच शराइत थी, ठीक है। ए, अप्रूवल हो दोनों का, ठीक है ना। उसके बाद दोनों सेलर आइडेंटिफाई करे दोनों के राइट्स जो इसमें नहीं था, सेलर आइडेंटिफाई करे पेमेंट टर्म्स, फिर कमर्शियल सब्सटेंस हो, और फिर उम्मीद भी हो पैसे आने की, और कितनी उम्मीद है वो भी ध्यान रखनी है, ठीक है। अब इनमें से कोई एक शर्त भी पूरी नहीं हो रही तो तब भी कॉन्ट्रैक्ट रिकॉर्ड हो, ये रेवेन्यू रिकॉर्ड हो सकता है जब पूरा ही कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट हो जाए, सेलर अपना काम कर दे, बाहर से पैसे आ जाएं और वो नॉन रिफंडेबल हैं, तो जिस दिन आए उस दिन रिकॉर्ड कर लो। या कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो जाए और जो पैसे आपने ले रखे थे उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत वो होली अनपरफॉर्म्ड हो, वो क्या हो, होली अनपरफॉर्म्ड हो, ठीक है। यहाँ पे लिखा नहीं हुआ था the contract has been, अच्छा नहीं वो ये होली अनपरफॉर्म यहाँ पे नहीं आता, ठीक है, सॉरी, ठीक है, वो होली अनपरफॉर्म नहीं यहाँ पर नहीं आता, ठीक है। हो सकता है कुछ काम कर भी लिया, वो आगे आना है, ठीक है। तो इसी तरह से याद रखें, बस कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो गया है और आपने कुछ एडवांस ले रखा था उस कॉन्ट्रैक्ट की मद में जो नॉन रिफंडेबल था, तो जिस दिन टर्मिनेट हुआ है उस दिन रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो, ठीक है ना। वो होली अनपरफॉर्म वाला इधर आगे है, ठीक है ना, वो बाद में बताता हूँ जी। Point two, question two, entity football trader made a contract with Mister Tinku on यकम January in which rights of partners were parties were not clear. गड़बड़ आ गई, राइट्स ऑफ पार्टी, ये कोई एक गड़बड़ हो जाए, अब ये कॉन्ट्रैक्ट क्या है, खराब, खराब कॉन्ट्रैक्ट की बात हो रही है, ठीक है। Ten percent non refundable advance that is पाँच सौ is received by seller on दो January, the contract is terminated on तीन जनवरी। हाँ जी, अब दो जनवरी को अगर ये कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ ना होती तो जो नॉन रिफंडेबल था दो जनवरी को ही इसकी एंट्री क्या हो जानी चाहिए थी, रेवेन्यू के तौर पे, ऐसे ही है ना। और बोलो कैश डेबिट रेवेन्यू क्रेडिट। लेकिन मसला क्या हुआ, कॉन्ट्रैक्ट गड़बड़ में। अगर कॉन्ट्रैक्ट गड़बड़ में है तो चाहे ये नॉन रिफंडेबल भी हैं, आपको वेट करना पड़ेगा, आज आपको रखना पड़ेगा कैश को डेबिट करके लायबिलिटी को क्रेडिट करके, ठीक है जी, कितने से, पाँच सौ से। और फिर अगले दिन जब उसकी कॉल आएगी, यार मैं इस कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट करता हूँ, तो फिर आप कहोगे अच्छा जी वो नॉन रिफंडेबल जो पैसे थे अब वो मेरी लायबिलिटी नहीं है, अब वो मेरा रेवेन्यू, मेरी सेल है, ठीक है, liability debit sale credit. Revenue ज़रा ब्रॉडर टर्म है, लेकिन सेल ज़रा आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं तो इसलिए मैं अभी लिख रहा हूँ, कर देंगे आहिस्ता आहिस्ता इसको पक्का रेवेन्यू।
ठीक है जी, नेक्स्ट। अच्छा, अब एक और सिचुएशन स्टैंडर्ड ने कही, कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा है, बस कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया। इसके बाद आगे देखो, आगे कम्बिनेशन है, वो थोड़ा सा और डिफरेंट चीज़ होती है, यानी मेन बातें कॉन्ट्रैक्ट की यहाँ पे ख़त्म हो रही हैं, ठीक है। आगे स्टैंडर्ड कहता है कि मिसाल के तौर पे सारा कॉन्ट्रैक्ट बेहतरीन ड्राफ्ट हुआ हुआ था, सब कुछ था उसमें, अप्रूवल भी था, दोनों के राइट्स भी थे, पेमेंट टर्म भी थी, कमर्शियल सब्सटेंस भी था, और जो, अ, कंसीडरेशन थी उसको आने की भी उम्मीद थी। लेकिन एंड पे करके ना एक लाइन डाली हुई थी कि दोनों में से कोई भी इसको टर्मिनेट कर सकता है विदाउट पेनल्टी, दोनों में से इसको कोई भी टर्मिनेट कर सकता है विदाउट पेनल्टी, लेकिन होना क्या चाहिए उसको, होली अनपरफॉर्म्ड। ये यहाँ पे असल में बात है, ठीक है। तो अगर कोई होली अनपरफॉर्म्ड, देखो जब परफॉर्म हो जाता है ना कुछ ना कुछ, तो फिर उसके तो हिसाब से फिर मतलब हिसाब किताब करना पड़ता है ना, ठीक है। यहाँ बात क्या हो रही है, एक कॉन्ट्रैक्ट होली अनपरफॉर्म्ड था। मैं पहले बात कर लूँ ज़रा होली अनपरफॉर्म्ड क्या होता है। होली अनपरफॉर्म्ड मैंने वैसे ज़बानी बताया भी आपको, होली अनपरफॉर्म्ड का मतलब क्या है जी, कि seller has not deliver the goods और buyer has not made payment. Seller has not delivered goods और buyer has not paid cash. ठीक है बेटा, ये कहलाता है जी होली अनपरफॉर्म्ड कॉन्ट्रैक्ट। अब पढ़ो ज़रा, मैंने क्या बताया आपको, सारा कॉन्ट्रैक्ट तो सही था, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंड पे एक क्लॉज ये भी डली हुई थी कि दोनों में से कोई भी इसको टर्मिनेट कर सकता है बिफोर परफॉर्मेंस, होली अनपरफॉर्म्ड हो, ठीक है ना, होली अनपरफॉर्म्ड हो तो दोनों में से कोई भी टर्मिनेट कर सकता है विदाउट पेनल्टी। विदाउट पेनल्टी होगी तो फिर इस तरफ नहीं आएगा, वो बाद में बताता हूँ, ठीक है ना। अब पढ़ो ज़रा, कहता है a contract does not exist if party has an enforceable right to terminate, if, if each party has an enforceable right to terminate a wholly unperformed। अब कॉन्ट्रैक्ट अच्छा है, ठीक है जी, कॉन्ट्रैक्ट जो हमने किया है उसमें ऑल क्राइटेरिया मेट हैं, ये कहानी तो होगी साइड पे, ठीक है ना, बाकी सब सही है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट कौन सा है, अच्छे वाला कॉन्ट्रैक्ट है। अब इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर यहाँ पे वैसे ही बना लेते हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पे, अ, छब्बीस दिसंबर को हमने कॉन्ट्रैक्ट किया, ठीक है जी। अब अगर तो इसके अंदर लिखा हुआ है कि ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया जा सकता है, कैन बी कॉन्ट्रैक्ट मेड, ठीक है, ये क्या हो सकता है जी, कैंसिल हो सकता है विदाउट पेनल्टी, दोनों कैंसिल कर सकते हैं विदाउट पेनल्टी। अब मिसाल के तौर पे गुड्स ने डिलीवर होना है, आ, जनवरी में डाल दें, छः सात जनवरी को, यहाँ पर ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ है और सात जनवरी को गुड्स डिलीवर होनी चाहिए, ठीक है जी। यहाँ पे क्या जाकर होना है जी, गुड्स डिलीवर होनी है, ठीक है, और उसके बाद लेट से आठ जनवरी को इसके पैसे आ जाने हैं, ठीक है, cash will be received, goods will be delivered, ठीक है जी। ये ज़रा मैं होली अनपरफॉर्म समझा रहा हूँ। कॉन्ट्रैक्ट किस दिन कर रहे हैं जी, छब्बीस दिसंबर को, और किस दिन चीज़ें डिलीवर करनी है हमने, सात जनवरी को, और किस दिन पैसे आने हैं, तो हमारा ईयर एंड है मिसाल के तौर पे बीच में इकतीस दिसंबर, ठीक है जी, ये हमारा ईयर एंड है। अब अगर कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है, ये अब होली अनपरफॉर्म बन गया ना, ये ईयर एंड मैंने बीच में डाल दिया, ठीक है, इस दिन खड़े होकर कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट में सारे क्राइटेरिया मैट हैं। ये होली अनपरफॉर्म्ड क्यों है? क्योंकि ना तो सेलर ने गुड डिलीवर की हैं, ना कस्टमर ने कैश पे किया, ठीक है। अब अगर तो ये लिखा हुआ है कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कि कैंसिल कर सकते हैं विदाउट पेनल्टी, तो in the light of I F R S पंद्रह ये कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है। I F R S पंद्रह कहता है ये भी कोई कॉन्ट्रैक्ट है, ये तो कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है, इसको कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं मानता। मेरे अल्लाह ये क्या हो गया? वो कहता है भाईजान ये कोई कॉन्ट्रैक्ट है? तो in the light of according to as per कुछ भी लिख लें, I F R S पंद्रह, it is not a contract, वो इसे कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं मानता, चक्कर ही ख़त्म, ठीक है, ये कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है। आगे, और अगर बीच में पेनल्टी डाल दी जाए, अगर इसको ये कह दे कि इसको कैंसिल किया जा सकता है विद पेनल्टी, तो कोई बताए जी आप क्या करेंगे?
कौन सा? हाँ, ऑनरस हो सकता है। कैंसिल क्यों करेगी अवाम? कैंसिल इसीलिए की जाता है कॉन्ट्रैक्ट को कि जी परफॉर्म नहीं हो पा रहा, वरना दोनों को फ़ायदा हो तो क्यों कैंसिल करे अवाम, ठीक है। तो अगर तो विदाउट पेनल्टी ये कैंसिल हो सकता है तो I F R S पंद्रह कहता है ये तो कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है। लेकिन अगर विद पेनल्टी हो तो फिर कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं मान रहा इसको, वो विद पेनल्टी वाले को वो इस तरह से I F R S पंद्रह में से निकाल देता है। वो कहता है इसको जाके पूछो I F R S, I S thirty seven से, तो as per I S thirty seven, I S thirty seven this may be onerous, ठीक है जी, ओके डन कि नहीं डन, डन के नहीं डन, ठीक है। चलो अब ज़रा पढ़ लेते हैं बातें क्या हुई पड़ी हैं, पढ़ें जी। कहता है does the contract exist if each party can terminate it. अच्छा कोई एक कर सके फिर भी इस तरह से निकल जाएगा, दोनों के लिए ज़रूरी है ये वाली एक्सेप्शन। कहता है contract does not exist if each party has an enforceable right to terminate a wholly unperformed contract without compensating the other party. Question में देखें, entity made a contract with Sir Asif in which all of the five criteria of contract identification are met. पांचों शराइत पूरी थी। No cash is received yet and no products are delivered yet, means it is wholly unperformed contract. A clause is written in agreement that each party can cancel the contract any time without paying penalty to other party. तो आंसर क्या है? A contract does not exist, ऐसे लिखना पड़ेगा, if each party has enforceable right to terminate a wholly unperformed contract without compensating the other party. As both parties can terminate this wholly unperformed contract, so contract does not exist. यहाँ पे भी बात वही आ जानी है फिर, अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता उनके हिसाब से, I F R S पंद्रह के हिसाब से, तो ऊपर वाली एक्सेप्शन तो इस पर भी आ जाएंगी, ठीक है ना। ऊपर पांच शराइत में से कोई एक पूरी ना हो तो भी वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं था ना, यहाँ पे भी वो कॉन्ट्रैक्ट हो तो कहता है वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ थी, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं, ठीक है। लेकिन अगर सारा काम उस, उसी हिसाब से इधर भी हो जाए तो बस कहानी ख़त्म है, जब सब कुछ हो जाए तो कर लेना। लेकिन इसको अलग ही रखा हुआ है स्टैंडर्ड ने, इसको इसी तरह से ही कहा है कि पांच शराइत अगर पूरी ना हो तो दो सूरतों के अंदर रेवेन्यू रिकॉर्ड हो सकता है। और यहाँ पे आके स्टैंडर्ड अलग से कहता है अगले पैरा ट्वेल्व के अंदर कि ये तो कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है, इसके अंदर ये क्लॉज पड़ी हुई हो कि दोनों में से कोई भी विदाउट पेनल्टी जो है वो टर्मिनेट कर सकता है। मेरी नज़र में ये कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है। बहुत होगी जी थ्योरी, चलते हैं न्यूमेरिकल्स की तरफ, बहुत बोरिंग काम चल रहा है तो खैर से ये पॉइंट हमने कर लिए, स्टेप बाय स्टेप करते जा रहे हैं। इनको आपने साथ साथ ना थोड़ा सा ज़हन नशीन करते जाना है, चाहे अपने एक सफ़े के ऊपर छोटे छोटे पॉइंट्स बनाते जाएं ताकि एंड पे ऐसे देख लें उसको। मुश्किल नहीं है, मैं कोशिश करूँगा, मैं तो ऐसे ही हर हर जगह पे जब ये कॉन्ट्रैक्ट पूरा होगा, जैसे कॉन्ट्रैक्ट की पांच शराइत हैं, ऐसे ही इससे आगे ये दो तीन चीज़ें हैं, जैसे कब कॉन्ट्रैक्ट गड़बड़ भी हो तो रेवेन्यू रिकॉर्ड हो सकता है। अब ये एक बात मैंने बना ली, फिर आगे कॉन्ट्रैक्ट मॉडिफिकेशन है, कॉन्ट्रैक्ट कम्बिनेशन है, ये दो चीज़ें रहेगी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, वो भी हम पढ़ेंगे तो इसी तरह से पॉइंट्स की फॉर्म में उसको याद करने की कोशिश करते रहेंगे। ठीक है, चलें जी, आएँ ज़रा पेज नंबर फोर। अच्छा, आपको होमवर्क का मैसेज आ गया था? हो गया था? मैं आसान सवाल थे ना, हालांकि वो देखो स्टेप थ्री है, लेकिन हमने काम कर लिया था ना, तो वो स्टेप थ्री की तैयारी थी। मैंने कहा चलो थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी। थोड़ा वर्किंग के अंदर ज़रा मसला था। कौन से पेज पे थे होमवर्क?
Four forty seven.
ये थोड़ा सा देखना पड़ा होगा आपको, शायद मसला ही ना आया हो वैसे तो।
ये हो गया।
ये यहाँ पे ना, ये असल में ये ज़रा बैलेंस बैलेंस लिखा हुआ था, सही है, कैलकुलेट किया हुआ है ना आपने तो, ठीक है। तो ज़रा ये थोड़ी सी गड़बड़ थी इसके अंदर। बहरहाल आपने तो इसको बाद में देखा होगा आंसर,
मिस्टेक हो गई।
ठीक है जी। और फ़र्क तो नहीं आंसर के अंदर, बाकी इसमें भी ऐसे ही था, ये बैलेंसिंग नहीं था, लिखा गया था, ठीक है, चलें खैर। अच्छा जी, पेज नंबर, आज एक मज़े का काम करते हैं, आपको बाद में पता लगेगा कि हम कर, कर क्या क्या करते रहे हैं। कितने गया भाई सवाल, कॉन्सेप्ट बिल्डिंग आ गए ना, इनमें आओ ज़रा, लें जी, पेज 494 पे क्वेश्चन नंबर 10 है। सलूशन देखने वालों को कौवा काटे जी। ऑन यकम जुलाई 2022, पेज नंबर चार सौ चौरानवे, पढ़ें ज़रा, सोल्यूशन देखे बगैर, बल्कि रिक्वायरमेंट भी ना देखें। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, पास पेपर के सवालों में बहुत दफ़ा नज़र आएगा आपको। फिर ये पास पेपर साथ साथ आज शुरू कर देंगे इंशाल्लाह।
ऑन यकम जुलाई 2022 Philips delivered 200 bulbs to Crescent. The mutually agreed price per unit is 400 and cost of and cost to Philips of each unit is 250। ये अब क्रीसेंट वाले ये सारी बातों बातें क्रीसेंट वालों को क्यों बता रहे हैं? क्रीसेंट वालों को कोई नहीं बता रहा। ये अकाउंटिंग होगी तो आप क्रीसेंट में बैठे हुए हैं तो आप सोच भी ऐसी शुरू करते नहीं, हम फिलिप्स की बात करेंगे, ठीक है ना। Pass journal entry in the books of Philips, ठीक है। ये सारी बातें फिलिप्स को पता होंगी, क्रीसेंट वालों को क्या पता कि कितने का उन्हें पड़ता है और कितने का बेचते हैं, ठीक है। खैर चलें। Cash is paid immediately by Crescent College as per the agreement. Crescent has right to return the products within 30 days of sale to receive full refund. Philips के पास भी एक्सपीरियंस है, फिलिप्स हैज सिग्निफिकेंट एक्सपीरियंस, अपनी चीज़ का पता होता है ना, ठीक है। In estimating returns of this product it estimates that जो ऊपर 200 बल्ब बेचे हैं उसमें से 18 यूनिट्स विल बी रिटर्न, ठीक है जी। अच्छा, अब सबसे पहले ना जी हम एक छोटी सी वर्किंग ओपन करेंगे, ठीक है। हमने सबसे पहले बात क्या करनी है, जो उन्होंने डिलीवर किए यूनिट्स हैंड ओवर कितने किए हैं, इसको सेल नहीं कहना, ठीक है ना, पूरी को सेल तो नहीं कह सकते ना, लेकिन एक छोटी सी वर्किंग बना लेंगे, ठीक है। यूनिट्स हैंड ओवर कितने किए, 200। कितने का शक है कि वापस आ जाएंगे, तो फिर सेल कितने की श्योर होगी, भाई अंदाज़ा है ना, अंदाज़ा, ठीक है। तो आपने एक छोटा सा फॉर्मेट रख लेना है, goods units, units hand over और सेल और फिर बाकी लायबिलिटी, एक छोटी सी वर्किंग बनाएंगे, हर सवाल में ऐसे ही चलेगी, ठीक है जी। यूनिट्स डिलीवर्ड, कितने यूनिट्स आपने डिलीवर किए हैं जी टोटल? फिलिप्स 200 बल्ब्स आपने डिलीवर कर दिए, ठीक है। अच्छा, उम्मीद है आपको अपने तजर्बे की बुनियाद पर, ठीक है, 200 बल्ब डिलीवर, डिलीवर किए, लेकिन आपको अपने अंदाजे की बुनियाद पर आप, आपको लगता है कि 18 वापस आ जाएंगे, तो इन 18 की आपने सेल अभी बुक नहीं करनी, तो फिर सेल कितने यूनिट्स की बुक करनी है? 182 की, तो सेल बुक कर लें 182 की, ठीक है। और बाकी को आप रिफंड लायबिलिटी में रख लें। कौन सी लायबिलिटी जी? लायबिलिटी टू रिफंड हो सकती है ना राइज, वो कितनी है जी? 18।
ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद, बल्कि उसके बाद की बात ना बाद में करते हैं, आगे वाली बात अभी पढ़े ही ना, मैं तो कहता हूँ यहाँ तक की एंट्री कर लेते हैं। तो सबसे पहली एंट्री आप क्या करेंगे, कैश तो सारा इकट्ठा आ गया, और कैश कॉलेज वाले साढ़े चार सौ के हिसाब से देंगे या ढाई सौ के हिसाब से? हाँ, लेकिन कॉस्ट सवाल में गिवन हो तो फिलिप्स की किताबों में हम कॉस्ट की एंट्री भी करेंगे, ठीक है। परपेचुअल वाली एंट्री जब कभी इस टॉपिक के अंदर कॉस्ट गिवन होगी ना, सेल के साथ ही हम परपेचुअल वाली इन्वेंट्री, वो cost of sale debit inventory credit वाली एंट्री कर दिया करेंगे, ठीक है। अच्छा, पक्का करना ये पक्का, अगर कॉस्ट गिवन है तो परपेचुअल वाली कॉस्ट की एंट्री भी साथ ही करनी है, cost of sale debit inventory credit, okay. अच्छा, अब कैश आ गया दो सौ बल्ब्स का चार सौ के हिसाब से, और बोलो सेल बुक कर लें ये लोग एक सौ बयासी की, बाकी सारे का सारा रिफंड लाइबिलिटी में रख लें, लेकिन कॉस्ट की एंट्री भी साथ ही करनी है, वो थोड़ा सा टेक्निकल होगा काम, लेकिन उसको भी हम इंशाल्लाह देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली एंट्री होगी, किस दिन जी ये काम हुआ है, यकम जुलाई दो हज़ार बाईस पर जी, यकम जुलाई दो हज़ार बाईस पर कैश आ गया, कैश डेबिट, सेल क्रेडिट और, अ, रिफंड रेवेन्यू लिखना है, रेवेन्यू लिख लो, चलो रेवेन्यू क्रेडिट और रिफंड लायबिलिटी क्रेडिट। मैं तो इसलिए नहीं लिख रहा था रेवेन्यू के, थोड़ा सा ज़रा कंफर्टेबल चलते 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 हम जो है वो सेल्स से रेवेन्यू पर पहुंच जाएं। तो ज़रा थोड़ा सा पहला दिन है, लिख लूँ ज़रा से सेल कॉस्ट ऑफ सेल ज़रा आपको इजीली समझ आ जाता है ना, ठीक है। चलो बस अभी अगले सवाल रेवेन्यू कर देंगे, लेकिन एक दफ़ा ज़रा मुझे ऐसे ही चलना। अब मुझे बताओ, इधर देखो, कैश कितने बल्ब्स का आया, सेल कितने बल्ब्स की बुक करें, और बाकी के अठारह रिफंड लायबिलिटी में। लेकिन ये सेल की ट्रांजैक्शन बुक होने लगी है, तो सेलिंग प्राइस के हिसाब से या कॉस्ट के हिसाब से? चार सौ, चार सौ और चार सौ। जी फरमाएं, अस्सी हज़ार, seven two eight double zero और सेवेंटी टू हंड्रेड। अच्छा, अब यहाँ से आगे अगली कहानी मुश्किल वाली शुरू होती है, कॉस्ट की एंट्री भी करनी है हमने, ठीक है। अब ज़रा ध्यान से सब देख लें इधर, आप नहीं बताना है मुझे, आप, आप खुद कर लेंगे इंशाल्लाह एंट्री, आप ही मुझे बताएंगे। पहली बात मुझे ये बताएं, हमारी प्रेमिसेस में से इन्वेंट्री कितनी निकल गई? दो सौ बल्ब हमारी इन्वेंट्री से निकल गए, ऐसे ही है। तो इन्वेंट्री इन हैंड क्रेडिट हो गई, एक मिनट, ऊपर दो लाइनें, तीन लाइन, आप डेट भी तो लिखें इसी दिन, डेट ज़रा डेट की भी जगह आ जाएगी है आपके अंदर, डेट के सामने लिख रहे होते हैं ना, आपको एक लाइन ये भी मिल जाती है जी। Inventory in hand, inventory in hand कितनी निकल गई हमारी किताबों से, हमारे प्रेमिसेस में से 200। अब आपने मुझे बताना है, आपने सेल जितने यूनिट्स की हो, कॉस्ट ऑफ सेल भी उतने यूनिट्स की होती है। मुझे बताओ सेल कितने यूनिट्स हो रहे हैं, तो फिर कॉस्ट ऑफ सेल भी कितने यूनिट्स की, तो कॉस्ट ऑफ सेल डेबिट हो जाएगी
सर ऊपर वन एटी टू नहीं होना चाहिए।
182 आना चाहिए बिल्कुल। ये आंसर तो सही बताया ना। अच्छा जी कितना जी, 182। अब बाकी 18 क्या है, इन्वेंट्री वो क्या, वो इन्वेंट्री। शाहीन वाले सवाल में मैंने ये बात बताई थी कि अगर हमने चीज़ें भेजी हैं, अभी उनमें रिटर्न का ऑप्शन मौजूद है, तो वो हमारी इन्वेंट्री है किसी के पास। अब यहाँ एक्सपीरियंस्ड आदमी है ना, एक्सपीरियंस है तो उसको पता है कि भाई एक सौ बयासी तो बिक ही जाने हैं, तो एक सौ बयासी की सेल बुक कर ली, लेकिन बाकी अठारह को अभी सेल में नहीं डाल रहे हैं, वो अभी आपने कॉन्ट्रैक्ट लाइबिलिटी उसकी बना रहे हैं ना, कैश तो पहले ही आ गया, तो ये सेल नहीं है, ये सेल नहीं है तो ये हमारी इन्वेंट्री है, लेकिन हमारी इन्वेंट्री पड़ी हुई है कस्टमर के पास, ठीक है। तो इन्वेंट्री इन हैंड से निकल कर inventory with customer, with customer जी कितनी, 18।
Customer eighteen
अब ये कॉस्ट से एंट्री करनी है, दो सौ पचास, दो सौ पचास और दो सौ पचास जी,
forty five five hundred
forty five five hundred, forty five hundred और फिफ्टी थाउजेंड।
forty five hundred पचास
मेरा बस दिल ये है कि दोनों सवाल ही साथ साथ, भले खैर मिटा दूंगा उसको जी। अस्सी हज़ार, सही है जी। इसको ज़रा ध्यान से देख लें तरतीब बार। नंबर वन, सबसे पहले मैंने ये छोटी सी वर्किंग की, दो सौ यूनिट्स डिलीवर किए, अंदाज़ा है कि अठारह आ जाएंगे तो मतलब एक सौ बयासी बिक जाएंगे, तो सेल बुक करो एक सौ बयासी की और बाकी की लाइबिलिटी बना लो, नाम है उसका रिफंड लाइबिलिटी। रिफंड लाइबिलिटी का मतलब जब यूनिट्स वापस आएंगे तो कैश रिफंड करना पड़ेगा ना आपको, कैश ले लिया ना आपने, ठीक है, नहीं तो एडजस्टमेंट भी हो जाती है। खैर अब इसकी एंट्री पोस्ट करनी है, कैश आ गया है दो सौ का, सेल बुक करनी है एक सौ बयासी की और रिफंड लाइबिलिटी अठारह की, ठीक है, कैश डेबिट, सेल क्रेडिट और रिफंड लाइबिलिटी क्रेडिट, ठीक है। उसके बाद चूंकि कॉस्ट गिवन है सवाल के अंदर, तो I F R S पंद्रह में जहां जहां कॉस्ट गिवन होगी ये वाली एंट्री साथ करनी है। तो मैंने कहा सबसे पहले ये देखो हमने कितने बल्ब्स निकाल दिए अपने पास से, डिलीवर कर दिए उसको दो सौ, तो दो सौ इन्वेंट्री इन हैंड से निकल गए, 200 बल्ब्स इन्वेंट्री इन हैंड से निकल गए। कॉस्ट ऑफ सेल सिर्फ उतने यूनिट्स की बुक करनी है जितनों की सेल बुक की हुई है। ये तो बचपन की बात है, सेल कॉस्ट ऑफ सेल तो सेल की होती है ना, सेल की ही कॉस्ट है। तो कॉस्ट ऑफ सेल कितनों की बुक करेंगे? जिनकी सेल बुक की, यानी एक सौ बयासी। तो बाकी अठारह क्या है? अभी सेल नहीं है, वो हमारा स्टॉक है, हमारा स्टॉक किसी के पास पड़ा है, तो वो बस यहाँ से निकल कर, हमारे स्टॉक से निकल कर दुकानदार हमारे कस्टमर के पास उसके स्टॉक पड़ा हुआ अभी हमारी अमानत है। ठीक है, यहाँ तक समझ आता है तो इसको नोट कर लें।
सर डिलीवर कर दिया है और ऐसा कोई बताया नहीं कि Crescent College है, वो ऐसा कोई शोरूम है या कुछ ऐसा है, वो इस्तेमाल नहीं कर सकता।
हाँ <laughs> यार वो तो फिर जाहिर सी बात है इस्तेमाल कर लेगा तो उसके पैसे नहीं, पै-, पैसे दे देगा ना, वो रिफंड तो नहीं करा सकता।
और डिलीवरी होगी तो
बेटा डिलीवर होने का मतलब ये है कि हमने उनके हवाले कर दिया है। क्रीसेंट ने जो लगा लिए वो एक्सेप्ट हो गए हैं, जो यहाँ से डब्बे से निकल कर लग गए उसका मतलब है वो फिलिप्स की सेल है। तो अगर वो बाकी अठारह भी लगा देंगे तो मतलब वो सेल है। जो वापस आएंगे वो डब्बा बंद ही वापस आएंगे, खुला हुआ तो नहीं बल्ब इस्तेमाल करते ना हम, ठीक है। वो तो फिर वारंटी की तरफ चला जाएगा भाई, वो वारंटी की बात नहीं हो रही इस वक्त, बात समझ रहे हैं, वारंटी की बात नहीं हो रही इस वक्त। क्या बात हो रही है कि हमने कहा है कि यार ये ले जाएं दो सौ, जो इस्तेमाल ना हो वापस कर देना, इस तरह की बात है थोड़ी सी। तो हमारा अंदाज़ा है कि नॉर्मली अठारह को वापस आ जाते हैं, ठीक है, वारंटी की बात नहीं हो रही, ठीक है ना। बस सेल करते हुए हमने कहा यार ले जाओ, ले जाओ यार, ले जाओ यार, जो इस्तेमाल नहीं, वो कह रहे हैं यार हमें एक सौ अस्सी बयासी चाहिए और ले जाओ यार दो सौ, फिर बाद में क्या आते फिरोगे, इस तरह की बात हो रही है, ठीक है ना। एक भी वो हो सकता है फिलिप्स वालों के बल्ब बिकते ही ना हो, तो उन्होंने कहा यार अब ले जाएं आप, जो आपको पसंद आए वो आप रख लीजिएगा, बाकी आप दे दीजिएगा। अब पसंद आए का मतलब ये नहीं है कि आप इस्तेमाल कर कर के तो महीने बाद उतार के तो उनको कपड़ा मार के वापस कर देंगे, फिर कोई वापस नहीं लेता, ठीक है, बात समझ आई। तो हमने दो सौ बल्ब फिलिप्स हैं, हमने दो सौ बल्ब डिलीवर किए कॉलेज वालों को। डिलीवर करते हुए हमारा अंदाज़ा था कि अट्ठारह अट्ठारह वापस आ जाएंगे, एक सौ बयासी एक्सेप्ट हो जाएंगे, हमारा एक्सपीरियंस है, उस बेस पे अठारह की लाइबिलिटी बुक करो। अच्छा, अब with in, with in thirty days, तीस डेज, तीस, तीस दिन गुजर जाएं, क्रिसेंट वाले एक बल्ब भी वापस ना करें, तो इकतीसवें दिन हम एंट्री पास करेंगे, refund liability debit sale credit. या वो फ़ोन करके कह दें बीच में, भाईजान हमने सारे रख लिए हैं, तो जिस दिन फ़ोन करके बता दें उस दिन भी refund liability debit sale credit. और अगर अठारह से कम आए, अठारह से ज़्यादा आए, एडजस्टमेंट कर लेंगे जिस दिन एक्सपायरी हो रही है उस दिन, तो वो भी करवाता हूँ। अभी तो मैंने सिर्फ पहली एंट्री करवाई है कि इस दिन खड़े होकर हमारा ये अंदाज़ा है कि दो सौ जो डिलीवर किए हैं ऑन रिटर्न बेसिस है ना, अगर हमारा अंदाज़ा होता ना दो सौ डिलीवर किए हैं, कोई एक्सपीरियंस नहीं, पास्ट पेपर के सवाल के अंदर एक पार्ट है, पास्ट एक्सपीरियंस ही कोई नहीं है इनका, पहली बार ये सेल की है कॉलेज वालों के साथ, उनका कोई पास्ट एक्सपीरियंस नहीं है, तो कैश डेबिट सारे का सारा रिफंड लाइबिलिटी में क्रेडिट करेंगे और इंतजार करेंगे एक महीने के गुजरने का। बात समझ आ रही है? ये I F R S पंद्रह कहता है अंदाज़ा लगाओ, लगाकर कर लो अकाउंटिंग, बाद में उस अंदाजे को फिर सही कर लेना, ठीक है।
सर वारंटी में भी तो जैसे अभी एसी लगवाया हम लोगों ने, इसमें भी तो वो हमें यही बोलते हैं ना कि अगर एक साल में इसमें कोई मसला हुआ आप हमें वापस दे दीजिए।
वापस नहीं दे दीजिएगा, आप हमसे सही करवा लीजिएगा, रिप्लेसमेंट नहीं है बेटा, उसी का यूनिट सही करके देते हैं।
इसमें और वारंटी में क्या
चीज़ बिकी हुई है, हमने उस पर सिर्फ रिपेयर लगानी है। हमारी चीज़ वैसी की वैसी अन अनयूज्ड वापस आ गई, हम उसको फिर आगे भेज देंगे, वो सेल हमारी थी ही नहीं। वारंटी इज़ वेरी डिफरेंट यार, कैसे बात कर रहे हैं आप लोग कि एक चीज़ ये एसी है, ये एसी अगले ने लगा दिया, वापस लेकर आएगा, ख़राब है तो सही करके यही एसी वापस करेंगे, जो दो चार सौ रुपया हमारा इलेक्ट्रीशियन ले लेगा। और एक हमने एसी दस एसी डिलीवर किए थे, दो वापस ही आगे, भाई ये इस्तेमाल नहीं हुए, तो वो एसी हमारी इन्वेंट्री है अभी भी, वो तो बिके ही नहीं फिर। ये फ़र्क है दोनों के अंदर। Hell of a difference between warranty का नाम डिलीट करें ज़रा, इसको पढ़ें प्लीज़, बहुत डिफरेंट है ये चीज़, बहुत डिफरेंट है, ठीक है। Sale with return, sale with return option, आपको पसंद ना आए तो चीज़ें वापस कर देना, हमारी सेल ही नहीं है, हमारी चीज़ वैसी की वैसी वापस आ गई। वारंटी तो और चीज़ है, वो तो जब एक्सेप्ट कर लेगा, इस्तेमाल कर लेगा, उसका ख़राब हो जाएगी तो साल की वारंटी दी हुई आके सही करवा के वही चीज़ लेके जाएगा, ठीक है। इसलिए वारंटी को बिल्कुल साइड पे कर दें, समझ आ रही है बात की, ठीक है। सेल विद रिटर्न ऑप्शन। अच्छा देखो अभी आगे देखो, अंदाजे लगाते हो, अंदाजे तो गड़बड़ भी होते हैं। अंदाज़ा था कि अठारह आएँगे वापस। Prepare journal entries in the books of Philips on यकम जुलाई बाईस एंड इकतीस जुलाई बाईस under each of the following. तो ईच तो मैंने, मैंने दोनों छुपाए हुए थे, पहले एक निकालते हैं। एट थर्टीएथ डे, ओ बारह यूनिट्स वर रिटर्न, तो यूनिट, यूनिट्स रिसीव्ड बैक कितने हो गए, बारह। अंदाजा था अठारह वर्सेस बारह करेंगे आप, तो छः रुपये से सेल को बढ़ा लेंगे, लेकिन रिफंड लाइबिलिटी को एज इट इज आपने ख़त्म कर दिया करना है, ठीक है। तो आ, क्या लिखा, क्या क्या लिखेंगे यहाँ पे, नहीं नहीं यहाँ पे यूनिट्स डिलीवर किया और units received back, units received back, कितने यूनिट्स रिसीव बैक हो गए, बारह। अब सेल की एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट टू सेल यहाँ पे निकाल लिया करेंगे। हम कहेंगे जी अंदाज़ा था अठारह आएँगे, आए कितने, तो छः रुपये से अपनी सेल को, लेकिन सबसे पहला काम क्या किया करना है, इस आर्जी नेचर के अकाउंट को आपने एज इट इज़ उल्टा दिया करना है, ठीक है। सबसे पहले तो आपने रिफंड लाइबिलिटी को उल्टाना है, ये सबसे पहले काम किया करेंगे ये वाला, ठीक है ना। अठारह से एज इट इज़ इसको आकर ख़त्म कर दो, ठीक है। उसके बाद जितने वापस हुए और जो उनका डिफरेंस अंदाजे से था उसकी एडजस्टमेंट सेल को डाल दें, ठीक है। बड़े इत्मीनान से, ध्यान से, आराम से देखें, ठीक है। यूनिट्स रिसीव्ड बैक कितने हो गए? बारह। तो सेल की एडजस्टमेंट क्या करनी पड़ेगी? अंदाज़ा था कि अठारह रिसीव बैक होंगे, हो गए बारह, तो मतलब खुशी की बात है, काम की बात? खुशी की बात है, सेल को बढ़ाएँगे। हमें था कि अठारह वापस आएँगे, लेकिन उन्होंने छः और इस्तेमाल कर लिए, तो सिर्फ बारह वापस भेजे हैं, तो अब बाकी सी, बाकी की भी तो वारंटी की समझ आई अब अलग चीज़ है, ऐसे ही घुसा रहे हैं आप लोग यहाँ में, ठीक है जी। तो रिफंड लाइबिलिटी, सबसे पहला काम रिफंड लाइबिलिटी को, ये तरतीब ये रखनी है आपने, तरतीब ये रखनी है, ज़रा एक मिनट देखिएगा, ये यूनिट्स डिलीवर्ड, यूनिट्स रिसीव्ड, ठीक है, सेल, सेल की adjustment, refund liability, refund liability, क्या मतलब? सबसे पहला काम क्या करना है? सबसे पहले तो इसको उड़ा दो, इसको जो आपने बनाया था ख़त्म करो। फिर कितने यूनिट्स रिसीव बैक हुए? बारह। आपने सोचा था कितने होंगे, हुए कितने? तो आपको सेल मजीद छः यूनिट्स से बढ़ा लेनी चाहिए, ठीक है, ये तरतीब होगी। अब एंट्रीज पे क्या असर पड़ेगा? सबसे पहला काम रिफंड लाइबिलिटी को उल्टाएँगे एज it is, ठीक है। उसमें फिर बाकी कुछ यूनिट्स की सेल बुक हो जाएगी और बाकियों का कैश रिफंड कर देंगे। इकतीस जुलाई दो हज़ार बाईस आता है। तो जनाब हम सबसे पहले क्या करेंगे, इधर देखो, इसको ज़रा फटाफट ख़त्म करो, ठीक है। सबसे पहला काम ये करना है, रिफंड लाइबिलिटी को डेबिट कर दो, ठीक है जी। उसके बाद सेल को बढ़ाना है या कम करना है? बढ़ाना है तो सेल क्रेडिट कर लें, मजीद सेल्स क्रेडिट हो जाएगी, ठीक है जी। और बाकी के यूनिट्स के पैसे कॉलेज वाले कहेंगे हमें वापस कर दें, आपने कहा था ये यूनिट्स वापस आएँगे, रिफंड ले लेना, तो हमने ये यूनिट्स वापस कर दिए, हमें बाकियों के पैसे दे दें। अब इधर देखें जी, कितनी, कितने लाइबिलिटी कितने से रिकॉर्ड की हुई थी, इसको तो रिवर्स कर दो, कितनी सेल बुक कर लो, बाकियों के पैसे वापस कर दो।
सिक्स
अब ये कौन सी एंट्री हो रही है, सेल की या कॉस्ट की? सेल की, ठीक है। तो इंटू चार सौ इंटू चार सौ और इंटू चार सौ जी, उस बहत्तर सौ ही आना था, चलें आपने अब निकाल लिया तो क्या कर सकते हैं, ज़रा
चार सेवन टू वन चौबीस सौ
चौबीस
चौबीस सौ की सेल बुक कर लें और अड़तालीस सौ का रिफंड कर दें।
अड़तालीस
अब आता है असल मामला, कॉस्ट ऑफ सेल की एंट्री। सोचें और सोच के बनाएँ ज़रा।
छः भी अच्छी हैं और उनकी भी कोशिश है
छः की एंट्री करनी है।
आप यहाँ पर जैसे आपने ऊपर रिफंड लाइबिलिटी को उल्टाया ना, यहाँ पे आप इन्वेंट्री विद कस्टमर को उल्टाएँ। वही अमानतन थी ना, रिफंड लाइबिलिटी अठारह की थी, उल्टा दी, ऐसा ही है, अठारह की थी, उल्टा दी। कस्टमर के पास इन्वेंट्री कितनी बड़ी है, वही अठारह की, उसको पहले उल्टाएँ। सोचे सोचे, इंशाल्लाह बनेगी, बनेगी एंट्री खुद ही।
इन्वेंट्री विद कस्टमर
बस ये करके उसके बाद पार्ट टू शुरू करते हैं। एक मिनट रुक जाए, उधर ही रखें
ओ
जी। इन्वेंट्री विद कस्टमर किससे क्रेडिट करोगे? यूनिट्स, यूनिट्स बोलो, यूनिट्स बोलो, फिगर्स तो आती रहेंगी।
बारह।
अट्ठारह से इन्वेंट्री विद कस्टमर किससे क्रेडिट करोगे?
अच्छा ठीक है, अठारह। अठारह से।
अट्ठारह से। बाकी कॉस्ट ऑफ सेल में डाल दोगे, छह कॉस्ट ऑफ सेल में डालोगे और अपनी इन्वेंट्री में दोबारा सजा कर रख लोगे बारह यूनिट्स, ठीक है। ये देखो, ये अब यहाँ पे क्या करना है आपने, इस इन्वेंट्री इन हैंड को उल्टा देना है, ये सॉरी इन्वेंट्री विद कस्टमर को यहाँ से, यहाँ से लें जी, इन्वेंट्री विद कस्टमर खत्म कहानी। जो सन ऑफ बफलो था वो निकल आया, जो कटा निकलना था वो निकल आया, पता लग गया अब, ठीक है। तो इन्वेंट्री विद कस्टमर जी कितने, अठारह से खत्म करो कहानी। इसमें से कितने सेल हो गए? अब सेल के लिए वही वाला, वही वाला असूल है, जो सेल है वही कॉस्ट ऑफ सेल ना, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ सेल कितनों की बुक करोगे? तो कॉस्ट ऑफ सेल्स बुक कर लो सिक्स की, और बाकी के बारह सजा कर अपनी इन्वेंट्री में वापस रख लो। ये वापस आ चुके हैं, इनको अब आगे किसी और को बेचना। बात समझ आ रही है? ठीक है। तो ये क्या आ गया जी, इन्वेंट्री इन हैंड। कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं निकाली हमने इसमें, हर एक चीज़ को इसी तरह से कर रहे हैं, देख देख कर, समझ समझ कर। टू फिफ्टी, टू फिफ्टी और टू फिफ्टी जी बोले,
फिफ्टीन हंड्रेड तीन हज़ार पैंतालीस।
पंद्रह सौ, तीन हज़ार, वही पैंतालीस सौ उल्टा है, देखें लें जी। इधर देखें आप एक बार ज़रा quick quick quick, units deliver किए दो सौ, लेकिन सेल कितनी बुक करनी है, एक सौ बयासी की, और बाकी रिफंड लाइबिलिटी। अब सारा कैश तो आज ही आ गया, तो कैश दो सौ का आया, सेल एक सौ बयासी की बुक की और रिफंड लाइबिलिटीज की बुक कर ली। कॉस्ट गिवन थी तो साथ ही कॉस्ट की एंट्री करनी पड़ी। तो सबसे पहले क्या करोगे, अपनी, अपनी दुकान से इन्वेंट्री निकाल के कॉलेज वालों को भेज दोगे, इन्वेंट्री इन हैंड क्रेडिट, ठीक है, कितने से, दो सौ के दो सौ, जितने की सेल बुक की है उतने की कॉस्ट ऑफ सेल बुक कर लो, और बाकी हमारी अमानत है उनके पास।
डन। अब वो दिन आ गया जिसका आपको इंतज़ार था और आपको पता चला कि जी उनका बंदा आया कॉलेज वालों का, वो सिर्फ बारह बल्ब लेके आया। आपने कहा चलो अठारह बल्ब सबसे पहले तो ये सेल बुक करते हैं, ठीक है। सबसे पहले रिफंड लाइबिलिटी को डेबिट करके ख़त्म कर दोगे, ठीक है। अठारह में से सिर्फ बारह आए, ये देखो यहाँ लिखा, वापस कितने आए बारह, अंदाजा था अठारह आएंगे, बारह आए, तो छः से सेल को बढ़ा लो, लेकिन सबसे पहले इसको ख़त्म करना होता है, ठीक है ना। तो मैंने कहा सबसे पहले रिफंड लाइबिलिटी ख़त्म करो अठारह से, जो मजीद बिक गए छः वो रिकॉर्ड कर लो और बाकी कैश वापस कर दो उनको जो उनसे ले लिया था आपने एडवांस, ठीक हो गया। अब कॉस्ट ऑफ सेल की एंट्री भी साथ है, तो सबसे पहले क्या करो, इन्वेंट्री विद कस्टमर को क्रेडिट कर दो और जिनकी सेल बुक किया उनकी कॉस्ट ऑफ सेल बुक कर लो और बाकी अपनी इन्वेंट्री में सजा कर रख लो, ठीक है। Got it. अगला सीन क्या है? क्या आपको लगता है कि दूसरी एंट्रीज भी वहीं पे हो जाएंगी? मैं तो मिटा के करूंगा, इसको नोट कर लें क्योंकि मैं पार्ट बी में चेंज सिर्फ बताऊंगा आपको कहाँ पे आया। जी अगला पार्ट देखें। वैसे आप तो ऐसा कर लेना, आप यूँ करें, मैं पहले, पहले आपको दिखाता हूँ, फिर वहाँ से मिटाता हूँ, जहाँ तक सेम रहना वो फिर आप बगैर उधर देखे कर लीजिएगा, फिर नया वाला चेंज करेंगे, ठीक है। इस सवाल में कोई मसला तो नहीं है। इसकी पिक्चर जिसने लेनी है वो ले लें, पिक्चर जिसने लेनी है वो ले लें, ऑनलाइन वालों को दिखा दो, हो सकता है उन्होंने भी पिक्चर लेनी हो। अच्छा जी, अब अंदाज़ा था अठारह वापस आएंगे, अंदाज़ा था अठारह वापस आएंगे और खुशियों पे पानी फिरने का वक्त हुआ चाहता है लाहौर और उसके गिरदो नवाह में। तीसवें दिन तैतीस बल्ब वापस आ गए। अब इधर देखो जरा चेंज कहाँ आएगा, चेंज कहाँ आएगा, ये तो सेम रहना है, बोलो। चलो मैं इसको ही मिटा दूँ जरा, दोबारा से रिवाइज हो जाएगा ना, इसको तो उल्टाएं सबसे पहले, ठीक है, ये और उसके बाद ये। तो इतना काम अब आप लोग कर लें और ट्राई कर सकते हैं, आपको मना नहीं है इससे आगे भी, समझ तो आपको आई हुई है। यूनिट्स रिसीव्ड बैक में क्या लिखोगे, सेल को उल्टा आज कम करना पड़ेगा, गलती से अंदाजे में ज़्यादा बुक कर गए थे, ठीक है। तो कोशिश करो, आपको दो मिनट देता हूँ, दो मिनट में कोशिश कर लो। पहले ये वर्किंग करो, ये वर्किंग हेल्प करती है आपको, ईजीली हो जाता है सवाल। फिर ये दो एंट्रीज कर लो अगर तीसरी की हिम्मत ना पड़े तो, और चौथी की। पार्ट टू शुरू करने का दिल कर रहा है आपका, कर लें।